राधे राधे। मैं ओजस्विनी शर्मा आप सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल OjasASTRO में। ये जो स्पेसिफिक मैंने वीडियो बनाया है ये है उन पेरेंट्स के लिए जिनके बच्चे इस साल बोर्ड के एग्ज़ाम्स में बैठने वाले हैं, उन स्टूडेंट्स के लिए हैं जो बहुत परेशान हैं कि मार्क्स कैसे आएंगे, किस तरीके से उन्हें पढ़ाई करनी चाहिए बहुत इफेक्टिव तरीके से रिजल्ट रीप करने के लिए। तो आ, मैं आज आपके साथ में एक इंसिडेंट शेयर करूंगी पहले, आ, बाद में मैं रेमेडी बताऊंगी, तो आप एंड तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा ताकि आप भी वो रेमेडी जान सकें कि जो रेमेडी मेरे को बेनिफिट की थी मेरे बोर्ड के एग्जाम्स में वो आपको भी हेल्प करे। सो, मैं एक छोटे से गांव से बिलोंग करती हूँ मथुरा में, और लड़कियों को अब पढ़ाने लगे हैं। जिस टाइम पे मैं पढ़ रही थी उस टाइम पे इतनी ज़्यादा जागरूकता नहीं थी उस वक्त गांव के अंदर कि लड़कियों को इसलिए पढ़ाया जाए ताकि वो अपने पाँव पे खड़ी हो पाए, बट वो इसलिए पढ़ाया जा रहा था उस उस वक्त कि अच्छे घर में शादी हो जाए, बच्चों को पढ़ा लें अपने। यही यूजुअली इंडियन पेरेंट्स का पहले अगर हम बात करते हैं थोड़ा सा नाइन्टीज़ के टाइम में जाते हैं तो यही पर्पस होता था लड़कियों को पढ़ाने का कि वो एक अपने बच्चों को एक अच्छी परवरिश दे सकें। टेंथ के जब एग्ज़ाम्स आ रहे थे, टेंथ के एग्ज़ाम्स के बाद में मेरी राहु की दशा शुरू हुई थी। फादर के साथ में बनना बंद हो गया। बहुत अच्छे से गया, बट हाँ ये है कि एग्ज़ाम्स बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं गए थे। Somehow I scored some seventy percent के आसपास, इससे ज़्यादा नहीं कर पाई मैं। uh, फिर इलेवेंथ क्लास में मेरा ड्रॉप हो गया, थैंक्स टू राहु। राहु मेरे फोर्थ हाउस में है। यूजुअली जब हम एजुकेशन के लिए कुंडली के अंदर जिन भावों का विचार करते हैं, चौथा भाव, पांचवा भाव, नवम भाव, ठीक है, ये है पढ़ाई के लिए, एजुकेशन के लिए। जो स्कूल एजुकेशन है, आप किस तरीके से पढ़ेंगे, कितना मन लगा के पढ़ेंगे और आपको कितना नॉलेज गेन हो पाएगा, है ना। ऐसी सिचुएशन आ गई थी कि मेरी फैमिली मेम्बर्स ने बोला था कि अब मेरे को नहीं पढ़ाया जाएगा। <laughs> वेरी टफ फेज, क्योंकि वो ट्रांजिशन फेज था। मेरी फादर से बनना बंद हो गई थी राहु की दशा में। गैप बहुत ज़्यादा आ गया था कि मुझे ऐसा लगता था कि वो मुझे समझ नहीं पाते हैं, मुझसे बात नहीं करते हैं। जब मेरा ट्वेल्थ ख़त्म हो गया था, ट्वेल्थ के बाद जब हम कॉलेज के एडमिशन लेने के लिए बात आई तो बोला कि शादी करा देते हैं इसकी, बट मुझे पढ़ना था। हुआ क्या उस टाइम पे कि जब मुझे पढ़ाई करनी थी तो मैंने मेरे फादर से, जो मेरी एक साल पहले तक कम्युनिकेशन बिल्कुल बंद हो चुकी थी, मैंने अपने फादर की सेवा करना शुरू कर दिया। मतलब वो जो चीज़ बोलते उससे पहले मैं वो कर देती कि उनको मैं कितना खुश कर सकती हूँ, सो दैट वो आगे उनका थॉट चेंज हो जाए शादी को लेकर के, मुझे पढ़ाने के लिए वो आगे इनिशिएट कर दे। मतलब ये होता था कि सुबह चार बजे उठना, पूरे घर और गाँव के अंदर काफ़ी बड़ा घर है हमारा, पूरे घर में झाड़ू लगाना, घर के बाहर गली में झाड़ू लगाना। And I did it for around forty days. डेढ़ से दो महीना किया मैंने।
And you won't believe my father took me to college और उन्होंने वहाँ पर जाके मेरा एडमिशन कराया। तो ये ये किस्सा सुनाने का पर्पस क्या है? जो पंचम भाव है, वो आपका पूर्व पुण्य है। पंचम भाव आपकी एजुकेशन के लिए देखा जाता है, आपकी पढ़ाई के लिए देखा जाता है कि कि किसी की भी एजुकेशन कैसी होगी। अगर पंचम भाव में कोई मेलेफिक प्लैनेट आता है, जैसे राहु आ जाता है तो पर्सन को बहुत ट्रबल होती है पढ़ाई करने में ना, उसका एजुकेशन बहुत ईजिली नहीं हो पाता है। सैटर्न आता है तो डिले होता है, ब्रेक, केतु आ जाता है तो ब्रेक लग जाता है, राइट? तो अब यहाँ पे क्या करना है, नेचुरल जो सिग्निफिकेंस कालपुरुष के हिसाब से देखते हैं तो फिफ्थ हाउस के अंदर लियो साइन आता है और फिफ्थ हाउस में लियो साइन के जो लॉर्ड है वो है सन। सन आपके पिता के कारक हैं, सूर्य आपकी आत्मा के कारक हैं। तो आपको क्या करना है, आपको अगर आपकी फादर से बनती है बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं बनती है तो आपको अपने टर्म्स सुधारने हैं। बात नहीं भी हो रही है, कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं, नो मैटर कुछ भी प्रॉब्लम है, आपको अपने फादर की सर्विस करनी है। तो जितना आप आपसे खुश रहेंगे उतना आपकी एजुकेशन अच्छी होती जाएगी। उसके दो, एक प्रैक्टिकल रीज़न है कि obviously father is the one who is provider. दूसरा रीज़न ये है कि सूर्य आपका डिसिप्लिन का कारक है, इसलिए जो भी मेधावी बच्चे होते हैं, जो बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट होते हैं, वो एक शेड्यूल फॉलो करते हैं, वो डिसिप्लिन में रह के पढ़ाई करते हैं and they score good marks. अब जो लोग मेरे जैसे डिसिप्लिन बच्चे नहीं थे, जो रेगुलर रेगुलरिटी से नहीं पढ़ाई करते थे, उनके लिए ये रेमेडी है कि एटलीस्ट फोर्टी डेज तक फादर की सेवा करिए, पहली चीज़। अगर वो भी नहीं हो पा रहा है कि because of certain conditions father आपके साथ नहीं है, तो आप फ़ोन पे बात करिए। और अगर फ़ोन पे भी बात नहीं हो पाती है, आप डेली उनसे बात करिए, उनका हालचाल पूछिए, मतलब वो आपसे खुश रहने चाहिए, बेसिक मोटो। दूसरी चीज़ क्या है, दूसरा दूसरा आप क्या काम कर सकते हैं, fourth house is seen for your school education. अब फोर्थ हाउस का लॉर्ड है मून, जो कि आपकी कंफर्ट का, आपकी मदर का भी कारक है। बेसिक चीज़ समझ में आ रही है कि किसी की भी एजुकेशन में बहुत अच्छा उठने के लिए, बहुत अच्छे मार्क्स के लिए, पढ़ाई अच्छे से होने के लिए पेरेंट्स का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है, मदर का और फादर का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। ये स्टूडेंट्स के लिए मैंने रेमेडी बताई है, मैं पेरेंट्स के लिए भी बताऊंगी कि पेरेंट्स क्या कर सकते हैं, एस्ट्रोलॉजिकली वो क्या कर सकते हैं जिससे उनके बच्चों को हेल्प मिले। पेरेंट्स के जो कर्मों का फल है वो बच्चों को भी भुगतना पड़ता है। ऐसा क्या काम करेंगे जिससे उनके बच्चों को हेल्प मिले। So the second thing which I am telling कि आपको मदर की सेवा करनी है, मदर के पाँव दबाने हैं। मैंने पाँव दबाने के लिए क्यों बोला? चाहे आप लड़की हैं चाहे आप लड़के हैं, आपको अपनी मदर के पाँव दबाने हैं, बिकॉज थर्ड हाउस जो है वो माँ के पाँव को डिनोट करता है। वो उतना सेवा कर सकते हैं, सर्विस कर सकते हैं, वो कीजिए, क्योंकि थर्ड हाउस आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को भी दिखाता है। जो आप एग्जाम्स देते हो, जैसे बोर्ड एग्जाम है तो ऑल ओवर इंडिया में हो रहा है ना, this is a kind of competitive exam I say. So जितने भी लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बैठ रहे हैं, वो लोग अपनी मम्मी के पाँव दबाएंगे तो उनको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे पेरेंट्स के लिए बताऊं, जैसे मैं फिफ्थ हाउस की बात कर रही थी, तो मदर का दूसरा घर है पंचम। मदर अच्छा बोले, अच्छा खाए, अपनी फैमिली के साथ में अच्छा ट्रीट आए, क्योंकि कुटुंब है, दूसरा भाव हम कुटुंब से देख देखते हैं। आपका कुटुंब हो गया, आपका फाइनेंस हो गया, आपका बोलना हो गया, आपका खाना हो गया। तो मदर को अपने खाने पीने का ध्यान रखना है, अपनी फैमिली के अंदर डिस्प्यूट्स नहीं करनी है, परिवार के साथ में अच्छे बना के चलनी है, ठीक है। अब अगर हम फादर को कुछ रेमेडी करना है, फादर के हम पॉइंट से कंसिडर करें, नाइन्थ से नाइन्थ पड़ता है फिफ्थ हाउस। नाइन्थ जो हाउस होता है वो आपके रिलीजन को डिनोट करता है, आपकी वर्शिप को डिनोट करता है, आप पूजा करते हैं तो फादर को डेली पूजा करना शुरू कर देना चाहिए। <laughs> सो, ये मेहनत सिर्फ बच्चों की नहीं है, ये पेरेंट्स की भी साथ में मेहनत है। अगर वो डेली मंदिर जाना शुरू कर देते हैं, फादर डेली मंदिर जाते हैं, तो उसका रिजल्ट उनके बच्चे की एजुकेशन, क्योंकि फादर का नाइन्थ हाउस अच्छा होगा तो बच्चे का ऑटोमेटिकली फिफ्थ हाउस अच्छा हो जाएगा। अब इसके अलावा मैं आपको एक यंत्र, इस वीडियो के एंड में मैं एक यंत्र शेयर करूंगी। वो यंत्र आप अपने बच्चे की डेस्क पे लगा सकते हैं प्रिंट लेकर के, और जब भी बच्चा पढ़ाई करने के लिए बैठ रहा है तो गणेश जी का नाम लेके ग्यारह बार गणपति का मंत्र, मंत्र भी मैं शेयर कर दूंगी एंड में कि कौन सा मंत्र उनको पढ़ना है, वो मंत्र ग्यारह बार पढ़ने कर पढ़ने के बाद में वो अपने डेस्क पे पढ़ाई करने के लिए बैठे। इसके अलावा एक और काम कर सकते हैं वो कि एटलीस्ट फोर्टी डेज तक उनको सूर्य को जल अर्पण करना है, मतलब अर्घ देना है। तो ये काम मम्मियाँ करा सकती हैं बच्चों से थोड़ा जल्दी उठा करके, और ये उनको एक कंसिस्टेंटली एक स्पेसिफिक टाइम पे करना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप आज आठ बजे कर रहे हो, कल आप नौ बजे कर रहे हो, फिर परसों आप दस बजे कर रहे हो, ठीक है। आपको बेसिकली एक शेड्यूल फॉलो करना है। इससे दो चीज़ होंगी, एक आप डिसिप्लिन में आ जाएंगे, दूसरी चीज़ होगी कि एक आपका रेगुलर रूटीन बनेगा। और ऑब्वियसली मॉर्निंग में सन से अच्छी रेज मिलती हैं, ठीक है। सूर्य को जल अर्पण करना है वो तांबे के लोटे में करना है। अगर आप रोली रोली डाल सकते हो, वेलिनकुट या ऑरेंज कलर का सिंदूर भी थोड़ा सा मिला सकते हो जल के अंदर, ठीक है। और आपको आदित्य हृदय स्त्रोत नहीं कर पा रहे हैं तो बारह आदित्यों का नाम आपको वहां पे लेना है सूर्य को जल अर्पित करते हुए। तो इतना करेंगे, इससे डेफिनेटली बहुत हेल्प होगी आपको। गणेश यंत्र मैं आपको शेयर करूंगी, गणेश यंत्र और सरस्वती यंत्र आप वो बना सकते हैं और, और वो आप डेस्क पे लगा सकते हैं। आपको गणेश यंत्र कब लगाना है, बुधवार को वो अपनी डेस्क पे बुध के होरा में शुक्ल पक्ष में लगाना है। और उसके बाद में डेली आप पढ़ाई करने के लिए बैठे हैं तो पूजा पाठ करके बैठिए। पूजा नहीं कर पा रहे हैं तो अब यहाँ पे क्या है, सबकी कुंडलियों के अंदर फिफ्थ हाउस के अंदर कोई और राशि होगी, कोई और प्लेनेट होगा, तो ये थोड़ा सा स्पेसिफिक रेमेडीज़ यहाँ पे दी जाएंगी। मैंने आपको जो अभी तक बताई वो बहुत जनरल रेमेडीज़ हैं, बट ये जनरल रेमेडीज़ वो हैं जो कि आपको बहुत ज़्यादा इफेक्टिवली हेल्प करने वाली हैं। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे और आपको लगता है कि ये इन्फॉर्मेशन और उन लोगों तक पहुँचानी जानी चाहिए जो बोर्ड के एग्ज़ाम्स की वजह से परेशान हैं या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में बैठ रहे हैं, तो डेफिनेटली आप ये वीडियो उनके साथ शेयर ज़रूर करिए और अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स के अंदर शेयर करिए। बता सकते हैं आपके फिफ्थ हाउस में कौन सा प्लैनेट है, कौन सी राशि है। कोई ऐसा सवाल जिसका जवाब जानना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन ड्रॉप कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपको उसका जवाब दूंगी। राधे राधे।